आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, इस प्रश्न में दिया है प्रकाश विद्युत प्रभाव में उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की संख्या आपतित विकिरण की तीव्रता पर निर्भर करती है। हमें यहाँ दिए गए कथन से पढ़कर यह जो कथन है, हेलो दोस्तों, हमें निम्न कथन को पढ़कर यहाँ दिए गए कथन की सत्यता की जांच करनी है, अर्थात यह सत्य है या असत्य। यहाँ दिया है प्रकाश विद्युत प्रभाव में उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपतित विकिरण की तीव्रता पर निर्भर करती है। सबसे पहले हम देखते हैं प्रकाश विद्युत प्रभाव को। जब प्रकाश या विकिरण किसी धातु की सतह पर पड़ती है तो इससे यहाँ से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होता है, इसे फोटो इलेक्ट्रॉन कहते हैं। तो इस घटना को कि जब प्रकाश पड़ने से किसी धातु की सतह से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन हो तो इसे प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। प्रकाश के क्वांटम सिद्धांत के अनुसार देखते हैं, जो प्रकाश होती है वह फोटोनों के बंडल के रूप में यहाँ आपतित होती है। तो ये फोटोन जो ऊर्जा रखते हैं वह इसे हम ई से प्रदर्शित करें तो वह होगा एच न्यू। तो जहाँ एच जो है वह प्लांक नियतांक है तथा जो न्यू है वह फोटोन की आवृत्ति है, अर्थात यहाँ जो प्रकाश में बहुत सारे फोटोन जो है वह बंडल के रूप में यहाँ पे आपतित होते हैं। तो यहाँ पे जो फोटोन जो यहाँ आपतित होते हैं उसकी ऊर्जा जो है वह दो रूपों में व्यय होती है। पहला, पहला है वह कार्यफलन के रूप में, अर्थात जिस धातु की सतह से जो उपस्थित यहाँ इलेक्ट्रॉन उपस्थित होता है उसे इस धातु की सतह से निकालने के लिए जितना कार्य करना पड़ता है उसे कार्यफलन कहते हैं, इस धातु का कार्यफलन कहते हैं। यह हर एक धातु का अलग-अलग होता है। तो इसमें पहला जो है वह इस कार्यफलन के रूप में व्यय होता है तथा दूसरा जो होता है वह इलेक्ट्रॉन के गतिज ऊर्जा के रूप में व्यय होता है। तो जो कार्यफलन को हम अगर फाई से प्रदर्शित करें तो यह हो जाता है एच न्यू नॉट, जहाँ न्यू नॉट है वह इस, इस धातु के लिए देहली आवृत्ति होगी। अर्थात हम यहाँ से देखते हैं तो जो फोटोन का जो ऊर्जा जो है वह अगर कार्यफलन से अधिक होगा तभी यहाँ से इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होता है। तो जो यहाँ पे एच तो क्या है, यहाँ पे नियतांक होता है, तो जो न्यू जो है अर्थात जो प्रकाश की जो आवृत्ति है या फोटोन की जो आवृत्ति है उसका जो मान है वह देहली आवृत्ति के मान से अधिक होना चाहिए, तभी यहाँ से प्रकाश का उत्सर्जन संभव है। तो जो आपतित प्रकाश है उसकी आवृत्ति जो है देहली आवृत्ति के मान से अधिक होना चाहिए। और जो, जो हम देखते हैं यहाँ पे इसके गतिज ऊर्जा के लिए अगर सूत्र देखें तो यहाँ से ई के बराबर क्या हो जाएगा, एच न्यू ऋण एच न्यू नॉट. तो इसे ई के हम कैसे लिख सकते हैं, एच को अगर हम बाहर निकाल दें तो यहाँ न्यू न्यू नॉट, अर्थात यहाँ पे जो आपतित प्रकाश की आवृत्ति से हम देहली आवृत्ति को घटा देते हैं तो यहाँ से हमें जो इस इलेक्ट्रॉन का गतिज ऊर्जा हमें प्राप्त हो जाता है। हमें प्रश्न में पूछा गया है कि उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की संख्या आपतित विकिरणों की तीव्रता पर निर्भर करती है। तो यहाँ पे हम देखें तो जो यहाँ पे गतिज ऊर्जा जो है वह किस पर निर्भर कर रहा है? यह आवृत्ति पर निर्भर करता है गतिज ऊर्जा जो है। और यहाँ में प्रश्न में पूछा गया है जिसकी कितने इलेक्ट्रॉनों, जो उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की संख्या पूछा गया है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉनों की संख्या को हम देखने के लिए क्या करते हैं, जो फोटोन जो यहाँ पे बंडल के रूप में आपतित होते हैं, तो जो यहाँ बहुत सारे फोटोन जो हैं यहाँ आपतित होते हैं, जिससे कि यह जो ऊर्जा है उसे दो रूप में व्यय करती है। पहला किसके रूप में, कार्यफलन, दूसरा है इलेक्ट्रॉन के गतिज ऊर्जा के रूप में। तो देखते हैं कि जो एक फोटोन जो होता है वह एक इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। तो हम देखते हैं कि यहाँ जो फोटो, जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है, जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या वह किस पर निर्भर करती है, वह फोटोनों की संख्या पर निर्भर करती है। अर्थात जितने ज़्यादा फोटोन होंगे उतने ज़्यादा वहाँ से इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होगा। तो यहाँ फोटोनों की संख्या पर निर्भर करती है। और यही जो प्रकाश की जो तीव्रता होती है, प्रकाश की जो तीव्रता होती है वह किस पर निर्भर करती है, यह फोटोनों की संख्या पर निर्भर करती है। अर्थात जब प्रकाश की तीव्रता अधिक होगी, प्रकाश की अगर तीव्रता अधिक होगी तो अर्थात फोटोनों की संख्या अधिक होगी, तो फोटोनों की संख्या अधिक होगी तो इससे क्या होगा, इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन अधिक होगा। इस प्रकार से जो यहाँ पे प्रश्न में दिया गया था कि प्रकाश विद्युत प्रभाव में उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की संख्या आपतित विकिरण की तीव्रता पर निर्भर करती है। तो जो यह फोटोनों की संख्या तीव्रता अधिक होगी अर्थात फोटोनों की संख्या अधिक होगी, फोटो, फोटोनों की संख्या अधिक होगी अर्थात इलेक्ट्रॉनों की संख्या अधिक अधिक उत्सर्जित होगी। तो यहाँ जो दिया गया कथन है बिल्कुल सत्य है, तो इसे सत्य कथन है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।